हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आंवला चूर्ण और शहद के बारे में। आंवला चूर्ण और शहद के कई फायदे होते हैं। आंवला चूर्ण और शहद में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं। आंवला में विटामिन सी, विटामिन ए और विटामिन ई पाया जाता है जो हमारी आंखों और इम्यूनिटी के लिए बेहद फायदेमंद होता है। इसके अलावा आंवले में फाइबर, प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है। वहीं शहद में एंटीऑक्सीडेंट, राइबोफ्लेविन, नायसिन, विटामिन बी-6, विटामिन सी और एमिनो एसिड जैसे पोषक तत्व भी पाए जाते हैं जो हमारे गले की खराश से लेकर स्किन समस्याओं में भी काफ़ी मददगार है। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं आंवला चूर्ण और शहद के फायदे और इस्तेमाल के तरीकों के बारे में। आंवला चूर्ण और शहद के फायदे। पाचन तंत्र में सहायक। आंवला चूर्ण और शहद मिलाकर खाने से आपको कई स्वास्थ्य लाभ मिलते हैं। दरअसल आंवला चूर्ण में फाइबर पाया जाता है, साथ ही शहद में विटामिन सी पाया जाता है। इन पोषक तत्वों की मदद से आपके पाचन में बहुत मदद मदद मिलती है। फाइबर आपके पाचन से लेकर कब्ज और दस्त की समस्याओं में भी आराम देता है। दिल की सेहत का रखें ख्याल। आंवला चूर्ण और शहद खाने के कई फायदे हैं। नियमित रूप से आंवले का चूर्ण और शहद के सेवन से आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल सही रहता है। इसके अलावा शहद और आंवला दोनों में एमिनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो दिल की सेहत के लिए बेहद फायदेमंद है। कफ और जुकाम से राहत। आंवला और शहद सर्दी खांसी के लक्षणों को ठीक करने में बेहद कारगर होता है। शहद एक प्राकृतिक मॉइस्चराइजर है जो सूखे गले को आराम देता है। वही आंवला इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। यह फ्लू के लक्षणों को भी ठीक करने में सहायक है। लीवर को रखें तंदुरुस्त। आंवला चूर्ण और शहद का मिश्रण शरीर को डिटॉक्स रखने का काम करता है। इनका मिश्रण विषाक्त पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने और लीवर की अच्छी सेहत के लिए अच्छा होता है। आंवला और शहद में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट की उच्च मात्रा लीवर को ऑक्सीडेटिव नुकसान से बचाती है। अस्थमा के लक्षणों को कम करें। अस्थमा अस्थमा के लक्षणों के उपचार में भी आंवला चूर्ण और शहद काफ़ी फायदेमंद होता है। इनके मिश्रण से गले की घरघराहट, कफ और सांस फूलने की समस्या से राहत मिलती है। इससे आपको सांस लेने में आसानी मिल सकती है।
स्किन और बालों के लिए फ़ायदेमंद। अच्छे बालों के विकास के लिए आंवला और शहद बेहद मददगार होता है। विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट आपकी स्किन और बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। आंवला बालों को रूखेपन और स्किन के दाग मुहासों को ठीक करने में मददगार हो सकता है। आंवला चूर्ण और शहद का इस्तेमाल कैसे करें? एक चम्मच आंवला का रस और एक चम्मच शहद गर्म पानी के साथ लें, इससे आपका पाचन बेहतर होगा। एक टेबल स्पून आंवला पाउडर में एक टेबल स्पून शहद मिलाएं। इसे रोज़ सुबह लेने से आपके लीवर को डिटॉक्स करने में भी मदद मिलती है। कफ और खांसी ठीक करने के लिए आंवले के चूर्ण, शहद और एक चुटकी हल्दी मिलाकर खा लें। रोज़ाना 20 ग्राम आंवला चूर्ण और एक चम्मच शहद साथ ले, यह आपको अस्थमा और आंखों की समस्या से निजात दिलाता है। आंवला चूर्ण और शहद के नुकसान। आंवला चूर्ण और शहद का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। आंवले के अधिक सेवन से आपको एसिडिटी, लीवर, यूरिन जलन और कब्ज की समस्या हो सकती है। इसके अधिक सेवन से ब्लड ब्लड प्रेशर की समस्या हो सकती है। इसलिए एक दिन में डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही आंवला चूर्ण और शहद का सेवन करें। अगर आपको कोई खास समस्या है तो बिना डॉक्टर के परामर्श से आंवला का सेवन न करें।